आफिर बाग को ही क्यों भारत का नैशनल एनिमल चुना गया जबकि 1972 तक शेर भारत का नैशनल एनिमल था तो आफिर ऐसा क्या हुआ कि शेर को हटा कर 1973 में बाग को इंडिया का नैशनल एनिमल घोशित कर दिया गया दरसल दोस्तों उस समय अंग्रेजों ने बाग की खाल के लिए उनका इतना ज्यादा शिकार किया कि वो लगभग विलुक्ती की गगार पर पहुँच गए ऐसे में जंगल का संतुलन बनाये रखने के लिए बाग जैसे ताकतवर और इंटेलिजेंट जानवर का होना बहुत जरूरी था भारत में बाग का ना होना ये भारत के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं था इसलिए सरकार ने बाग को 1973 में राश्टर पशु घोशित कर दिया ताकि इनके शिकार पर रोक लगाई जा सके टाइगर को इंडिया का नैशनल एनिमल बनाने के पीछे एक और वज़े थी और वो थी रॉयल बेंगल टाइगर की खूबियां क्योंकि भले ही जंगल का राजा शेर है लेकिन बाग उसे बहुत ही आसानी से हरा सकता है और तो और ये काफी इंटेलिजेंट भी होता है वैसे आपका लाइन और टाइगर में से फेवरेट कौन है कमेंट करके ज़रूर बताना